Hello everyone, Central University of Himachal Pradesh में सेशन 2024-25 के लिए पीजी एडमिशन का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट कर दिया गया है। आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल्स में समझने वाले हैं कि Central University of Himachal Pradesh में कैसे कोई इंटरेस्टेड स्टूडेंट यहाँ पे एडमिशन ले सकता है। सभी डिटेल्स आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक हैं जो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये Central University of Himachal Pradesh के बारे में है। सबसे पहले डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इंपॉर्टेंट डेट्स में हम देखेंगे कि कब से आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, लास्ट डेट आपका क्या है, कब तक आपका मेरिट लिस्ट पब्लिश किया जाएगा, सेकेंड मेरिट लिस्ट कब तक आएगा, क्लासेस कब से स्टार्ट होगा, इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। रजिस्ट्रेशन फ़ी कितना लगने वाला है, यानी कि जनरल कैटेगरी का कितना लगेगा, ओबीसी का कितना लगेगा, बाकी रिजर्व कैटेगरी है उनका कितना रजिस्ट्रेशन फ़ी लगने वाला है, कौन कौन से Courses Offered की जा रही है इस यूनिवर्सिटी के द्वारा। इस बार कुल 85 कोर्सेज पीजी में ऑफर की जा रही है, तो ये सभी कोर्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। उस कोर्सेज का क्या Eligibility Criteria है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। उस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए आपको cuet में कौन से पेपर का एग्जाम चाहिए, कौन से पेपर में अगर आपने एग्जाम दिया है तो आप किस कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, इसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो क्योंकि 85 कोर्सेज यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप अपना डाउट हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके अलावा इस चैनल पर मैंने काफ़ी सारा वीडियो अपलोड किया हुआ है दूसरे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन से रिलेटेड, तो आप वो वीडियो भी जाकर देख सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम विजिट करते हैं इस यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे। जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा apply online for registration of PG and PG diploma courses. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये वेबसाइट एक्टिव है, यहाँ पे आप आकर अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। अब हम जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं डिटेल्स में। तो सबसे पहले ये देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, 22/4 को ही जारी किया गया था और यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि 22/4/2024 से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट कर दिया गया है। जो भी बच्चे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं वो यहाँ पे इस वेबसाइट पे, यानी कि जो इस यूनिवर्सिटी का सामर्थ्य पोर्टल है वहाँ पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा लास्ट डेट जो बताया गया है वो 5 मई तक बताया गया है। इसके अलावा आपका जो भी रजिस्ट्रेशन फ़ी है यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि आपका पीजी, पीजी डिप्लोमा तथा सर्टिफिकेट कोर्स के लिए पंजीकरण फीस सभी कैटेगरी के लिए शुल्क 500 होगा, यानी कि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो या फिर रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं आपका फ़ी 500 लगेगा। इसके अलावा जो भी सेल्फ फाइनेंस कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, सेल्फ फाइनेंस के मतलब तहत अपना एडमिशन लेना चाहते हैं किसी भी कोर्स में, तो उनका रजिस्ट्रेशन फ़ी 1000 लगेगा। अब अब इसको थोड़ा डिटेल्स में समझ लेते हैं इस डेट शीट के बारे में, और भी काफ़ी नोटिफिकेशन इसमें जारी किया गया है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है ये बाईस चार से लेकर पाँच मई तक चलेगा, शाम में पाँच बजे तक। रात का ग्यारह बजे का आप वेट नहीं कीजिएगा, बारह बजे का वेट नहीं कीजिएगा, शाम में ही पोर्टल बंद कर दिया जाएगा। इसके अलावा जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है ये आपका दस पाँच को रिलीज किया जाएगा। इसमें आपका मेरिट लिस्ट में भी कुछ बच्चों का नाम होगा। इसके अलावा कुछ वेटिंग लिस्ट भी इसमें जारी किया जाएगा। इसके अलावा पेमेंट ऑफ फी जो है फर्स्ट मेरिट लिस्ट में जिनका नाम आएगा उनको पंद्रह मई तक पेमेंट करना होगा। और फिर अगर सीट खाली रहता है फर्स्ट मेरिट लिस्ट के बाद तो सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी किया जाएगा। इसमें भी आपका वेटिंग लिस्ट जारी किया जाएगा। ये सत्रह मई को जारी किया जाएगा। इसका फ़ी पे करने का डेट आपका बाईस मई रहेगा। इसके बाद से आपका जो वेरिफिकेशन होगा डॉक्यूमेंट्स का वो आपका एक आठ तक कर लिया जाएगा वेरिफिकेशन। और जो ओरिएंटेशन प्रोग्राम है और जो क्लासेस है वो आपका एक अगस्त से स्टार्ट कर दिया जाएगा। यानी कि मई में आपका ये जो फ़ी पेमेंट का डेट खत्म हो जाएगा, उसके बाद से आपका बचता है जून जुलाई, इसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया जाएगा और अगस्त से आपका क्लासेस स्टार्ट हो जाएगा। तो ये था इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इसके अलावा अब हम डिस्कस कर लेते हैं आपका कौन कौन सा कोर्सेस है और उस कोर्स में एडमिशन का क्या क्राइटेरिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि यहाँ पे कौन सा आपका सीयूईटी में पेपर चाहिए, उसके बाद से क्या प्रोग्राम है इस कॉलम में मेंशन है, डिग्री यहाँ पे, Eligibility Criteria इस कॉलम में मेंशन है और यहाँ पे सीट बताया गया है। सीट में आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लिखा है thirty three plus five self financing seat. Self finance category क्या होता है इसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लूँगा। सेल्फ फाइनेंस कैटेगरी का स्टूडेंट जो होता है इनका फ़ी नॉर्मल कैटेगरी से ज़्यादा लगता है और मैंने शुरू में ही डिस्कस किया था कि सेल्फ फाइनेंस के थ्रू जो बच्चे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं उनका रजिस्ट्रेशन फ़ी भी ज़्यादा है। तो जो बच्चे सेल्फ कैटेगरी में एडमिशन लेना चाहते हैं, सेल्फ फाइनेंस कैटेगरी में, इनका कम नंबर पे ही एडमिशन हो जाता है क्योंकि इसमें फ़ी ज़्यादा लगता है। बाकी जो नॉर्मल कैटेगरी है उनमें पैसा कम लगता है और उनमें सीट आपका थर्टी थ्री है और इसके लिए नंबर थोड़ा ज़्यादा चाहिए। तो आप इसको अपने सहूलियत के अनुसार से अप्लाई कर सकते हैं। मैं अभी बेसिक डिटेल्स समझ लेता हूँ कि आपका किस प्रोग्राम के लिए सी यू ई टी में कौन सा पेपर आपको चाहिए। सभी कोर्स का मैं Eligibility Criteria नहीं डिस्कस करता, कर सकता यहाँ पे अभी, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, काफ़ी सारा इसमें कोर्सेस है, तो हम सिर्फ ये दो कॉलम को समझेंगे। अगर आप जिस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं उसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अगर एलिजिबिलिटी आपका समझ में नहीं आता है तो आप अपना डाउट हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई देने का कोशिश जरूर करूँगा। सबसे पहले आप समझ लीजिए यहाँ पे एम ए एजुकेशन कोर्स के लिए आपको सी वी टी में C O Q P one six का पेपर चाहिए। एम ए इंग्लिश के लिए आपको सी वी टी में L A Q P zero one का पेपर चाहिए। एम ए हिंदी के लिए L A Q P zero two का पेपर चाहिए। अभी मैं जो डिस्कस कर रहा हूँ ये आप समझ लीजिए कि ये post graduate programme of study है। इसके अलावा मैं डिप्लोमा प्रोग्राम डिस्कस करूँगा, सर्टिफिकेट प्रोग्राम डिस्कस करूँगा, तो आप पहले समझ लीजिए कि ये अभी पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम डिस्कस कर रहा हूँ। वैसे ही अगर आप एम ए हिस्ट्री में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको H U Q P zero nine का पेपर चाहिए। एम ए संस्कृत के लिए आपको L A Q P zero three का पेपर चाहिए। एम ए सोशियोलॉजी के लिए आपको H U Q P double two का पेपर चाहिए। मास्टर ऑफ सोशल वर्क के लिए आपको H U Q P two one का पेपर चाहिए। M S C in bio informatics के लिए आपको S C Q P one seven का पेपर चाहिए।
एमएससी केमिस्ट्री के लिए आपको S C Q P zero eight का पेपर चाहिए। वैसे ही कोई बच्चे एमसीए में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको S C Q P zero nine का पेपर चाहिए। एमएससी मैथमेटिक्स के लिए S C Q P one nine का पेपर चाहिए। एमएससी फिजिक्स के लिए S C Q P two four का पेपर चाहिए। MSc environmental studies environmental science के लिए आपको S C Q P double one का पेपर चाहिए। एमबीए के लिए आपको C O Q P one two का पेपर चाहिए। MBA specialization in travel and tourism के लिए आपको C O Q P one two का पेपर चाहिए। मास्टर ऑफ फाइन आर्ट्स के लिए H U Q P zero seven का पेपर चाहिए। Master of fine arts sculpture के लिए S H U Q P zero seven का पेपर चाहिए। Bachelor of library and information science ये एक साल का कोर्स है, इसके लिए आपको C O Q P one one का सी यू ई टी में कोड चाहिए। वैसे ही एम ए न्यू मीडिया में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको C O Q P one seven का पेपर चाहिए। M A journalism and mass communication में एडमिशन लेने के लिए आपको C O Q P one seven का पेपर चाहिए। एम ए पॉलिटिकल साइंस के लिए H U Q P one eight का पेपर चाहिए। एम ए इकोनॉमिक्स के लिए C O Q P one zero चाहिए। Master of library and information science ये भी आपका वन ईयर का कोर्स है, इसके लिए आपको C O Q P one three का पेपर चाहिए। एम ए पंजाबी के लिए आपको L A Q P double three का पेपर चाहिए। इसके अलावा आपको एम एस सी जूलॉजी के लिए S C Q P two eight का पेपर चाहिए। एम एस सी प्लांट साइंस के लिए आपको S C Q P zero seven का पेपर चाहिए। M A Jammu and Kashmir studies के लिए आपको C O Q P double one का पेपर चाहिए। M A in Hindi Hindu studies के लिए आपको A C Q P zero eight का पेपर चाहिए। मास्टर ऑफ कॉमर्स के लिए आपको C O Q P zero eight का पेपर चाहिए। एम बी ए एग्जीक्यूटिव के लिए आपको C O Q P one two का पेपर चाहिए। एम ए इन योगा के लिए आपको C O Q P two one का पेपर चाहिए। तो ये था पोस्ट ग्रेजुएट प्रोग्राम्स। अब हम डिस्कस करेंगे पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा प्रोग्राम के लिए। इस चीज़ को आप समझ लीजिए। PG diploma in Ambedkar studies, इसके लिए आपको C O Q P double one का पेपर चाहिए। PG diploma in tribal studies, इसके लिए आपको C O Q P double one का पेपर चाहिए। यानी कि C O Q P double one से आप ये चार कोर्सेज में एडमिशन ले सकते हैं। इसमें PG diploma in Ambedkar studies, PG diploma in tribal studies, PG diploma in Jammu and Kashmir studies, PG diploma in Deendayal Upadhyay studies. इसके अलावा C O Q P two one में आपको PG diploma in yoga studies में एडमिशन ले सकते हैं। फिर आपको C O Q P double one से आप देख सकते हैं मल्टीपल कोर्सेज है इसमें, जैसे कि PG diploma in Hindu studies, post graduate diploma in Indian foreign policy, post graduate diploma in event management course, post graduate diploma in master manage disaster management course, post graduate diploma in Tibetan study. ये सभी C O Q P double one paper से हो रहा है। फिर कोर्स है paste post graduate diploma in Ayurveda, ये सभी course C O Q P double one का पेपर चाहिए। फिर S C Q P one seven के लिए आपको post graduate diploma in bio informatics चाहिए। फिर आपको C O Q P double one वाला आ गया कोड, इससे आपको post graduate diploma in adventure tourism course है। फिर post graduate diploma in cultural tourism course, ये सभी के लिए आपको C O Q P double one का पेपर चाहिए।
इसके अलावा आपको post graduate diploma in energy economics के लिए C O Q P one zero का पेपर चाहिए। Post graduate diploma in guidance and counselling के लिए आपको C O Q P one six का पेपर चाहिए। इसके अलावा अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं सर्टिफिकेट कोर्सेज के बारे में। बहुत सारा सर्टिफिकेट कोर्सेज भी ऑफर की जा रही है, तो इसमें आप समझ लेते हैं। सबसे पहला है certificate course in data journalism, इसके लिए आपको C O Q P one seven का पेपर चाहिए। फिर certificate course in new anchoring, इसके लिए भी आपको C O Q P one seven का पेपर चाहिए। फिर आपका आता है certificate course in artificial intelligence with quantitative aptitude, इसके लिए आपको S C Q P zero nine का पेपर चाहिए। Certificate course in content management system and application theory and practice, इसके लिए आपको C O Q P double one का पेपर चाहिए। इसी प्रकार से आपको certificate course in applied machine learning in biological sciences, इसके लिए आपको S C Q P zero nine का पेपर चाहिए। Certificate course in business analytics, इसके लिए आपको C O Q P double one का पेपर चाहिए। Certificate course in digital marketing, इसके लिए आपको C O Q P double one का कोर्स चाहिए। Certificate course in capital market, इसके लिए आपको C O Q P double one वाला कोड चाहिए। तो ये था कुल कोर्सेज जिसके बारे में आज के स्टूडियो में डिस्कस करना था। तो ये मल्टीपल कोर्सेस है। इसके अलावा यहाँ पे आपको फी स्ट्रक्चर भी दिया गया है, तो आप फी स्ट्रक्चर का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको आप खुद से समझ सकते हैं या फिर इसको ऑफिशियल वेबसाइट से भी आकर आप देख सकते हैं। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे एक Central University of Himachal Pradesh का सामर्थ्य पोर्टल है। इस पोर्टल में आपको देख सकते हैं क्लियरली सभी चीज़ मेंशन किया गया रहता है, जैसे कि प्रोग्राम शेड्यूल। इस ऑप्शन में आइएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीपल ऑफ प्रोग्राम आपको दिया गया है। जैसे कोई M B A executive self finance के थ्रू एडमिशन लेना चाहता है तो इसका एप्लीकेशन फॉर्म जो है अभी लाइव है, यानी कि 22 अप्रैल से 5 मई तक ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। यानी कि सभी कोर्सेज का जो डेट है यही डेट दिया गया है। तो मल्टीपल कोर्सेज है, आप यहाँ पे जब लास्ट कॉलम में आएंगे देख सकते हैं कुल 85 कोर्सेज दिया गया है। तो किसी भी कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे जल्द से आके अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर ले। न्यू रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ से करना होगा, फिर आपको यूजर नेम पासवर्ड से यहाँ लॉगिन करके आपको फॉर्म फिल करना होगा। इसके अलावा Central University of Himachal Pradesh से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है एडमिशन से रिलेटेड तो आप अपना डाउट हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसके अलावा मैंने काफ़ी सारा वीडियो अपलोड किया हुआ है दूसरे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन्स के रिगार्डिंग, तो आप वो वीडियो भी जाकर देख सकते हैं। या फिर आप चाहते हैं किसी खास सेंट्रल यूनिवर्सिटी के बारे में मैं बताऊं तो वो यूनिवर्सिटी का नाम आप हमारे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, डाल सकते हैं। मैं उसके रिगार्डिंग आपको एक जल्द ही वीडियो बनाकर इस चैनल पे अपलोड कर दूंगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे हमारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.